प्यारे छात्रों, REM ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। उनहत्तर हज़ार भर्ती के बारे में लेटेस्ट अपडेट चल रहे हैं, काफ़ी सारे छात्र एक्साइटेड हैं। तो उसी के क्रम में अभी जस्ट एक दो घंटे में आपका ऑर्डर जो कल आया था उसको अपलोड किया गया है। आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कि ये जो ऑर्डर है वो एक सौ छप्पन ऑफ दो हज़ार उन्नीस के रिजर्व केस का ऑर्डर है। इसके अपीलेंट राघवेंद्र प्रताप सिंह देख रहे होंगे, तो यहाँ लिखा हुआ है रिस्पॉन्डेंट में आपका स्टेट ऑफ यूपी था। किसने इसकी व्याख्या करी है तो वो काउंसिल ऑफ अपीलेंट कहलाते हैं, जैसे अमरेंद्र नाथ त्रिपाठी और दुर्गा प्रसाद शुक्ला जी थे, और भी लोग थे कई सारे। फिर इसके साथ और जो अपीलें थी वो भी समझ लीजिए थोड़ा सा, ताकि आपको ऑर्डर समझना है। एक सौ संतावन ऑफ दो हज़ार उन्नीस, एक सौ छहत्तर ऑफ दो हज़ार उन्नीस, ए एक सौ अस्सी आपका देखिए इसमें रिस्पोंडेंट कौन है, मोहम्मद रिजवान है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिए ध्यान रखिए। अपीलेंट जय सिंह यादव जी थे, और साथ में एक सौ इक्यासी जी है, ये भी मोहम्मद रिजवान इसके रिस्पोंडेंट है, अपीलेंट विनय कुमार वर्मा जी थे। तो ये ये सारा जो ऑर्डर जो पिछले एक साल से चल रहा था उसी के क्रम में पूरा वर्णन है। ये पहला पेज था और जो काम की बात है वो उनहत्तर नंबर के पेज पर है। लाइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए उनसठ पेज, मतलब इसके पहले बहुत सारे ऑर्डर की बातें लिखी हुई हैं, किस तरीके से भर्ती हुई, क्या क्या इशू रहे, क्या सारी चीज़ें। अभी इस नंबर पेज पे बहुत सारी चीज़ें काम की हैं, तो आप एक एक करके देखिए। Candidate had participate in the exams knowing fully well. देखिए उन्होंने लिखा कि बच्चे जानते थे कि no qualifying marks have been fixed in the advertisement and the same will be fixed prior to declaration of the result. मतलब कि ये कि जब पेपर दिया था उनहत्तर भर्ती का सात मई दो हज़ार उन्नीस को, उसके पहले तक बच्चों को मालूम था, ये सुनने में आ रहा था कि तीस तैंतीस कटअप लगेगा और ऐसा सरकार ने घोषणा करी, लेकिन कोई कटअप निर्धारित नहीं किया गया था। तो यही लिखा हुआ है। तो power of the government to prescribe the qualifying marks of passing the examination even after the examination exercise of power confirmed under rule two I X nineteen eighty one rules. ये जो अधिनियम है बेसिक शिक्षा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, उसके रेफरेंस देते हुए उन्होंने दो लोगों का उदाहरण दिया है, Municipal Corporation of Delhi versus Surendra Singh and others and Jharkhand Public Service Commission versus Manoj Kumar Gupta and others. The aforesaid, we are the view that the decision of the government for the fixing the minimum qualifying marks cannot be faulted. मतलब कि इस उदाहरण को या इस केस का वर्णन करते हुए उन्होंने ये लिखा है कि इनके आधार पर ये कहा जा सकता है कि ये जो गवर्नमेंट होती है उसे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स डिटरमाइन करने का अधिकार होता है। The examination conducted in two thousand nineteen for second A T R E, A T R E का मतलब असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन दो हज़ार उन्नीस, does not discriminate between the Shiksha Mitra who थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। The examination conducted in twenty nineteen for second A T R E did not discriminate between the Shiksha Mitra who appeared in two thousand eighteen and the Shiksha Mitra who appeared in twenty eighteen to do not constitute one class for the purposes of passing the examination of two thousand eighteen and nineteen as the standard. Both the examination were different, they have to pass the examination as per the arrangement and the rules regulating both the examination. तो देखिए मैं आपको बता दूं, इसमें ये लिखा हुआ है कि जैसे शिक्षा मित्र कहते हैं कि भाई आपने जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाली भर्ती थी उसमें आपने चालीस पैंतालीस लगा हुआ था, तो इसमें भी चालीस पैंतालीस लगाई है। तो उनका कहना है कि ऐसा नहीं है, जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाला एग्ज़ाम था उसकी प्रोसेस अलग थी, वह लिखित परीक्षा थी, और ये जो उनहत्तर वाली भर्ती है ऑप्शनल पेपर है। तो इसलिए गवर्नमेंट को अधिकार है कि वो किस तरीके से चीज़ों को लेती है और इनमें कोई काउंटर क्वेश्चन नहीं है। फिर इसके बाद आप आ जाइए पॉइंट नंबर एक सौ पाँच पर। इसमें क्या कहता है, for the reasons aforementioned it can not be said that the government order dated seven one twenty nine is violated of article fourteen of the constitution of India nor its makes. मतलब आर्टिकल फोर्टीन जो है समानता का अधिकार की बात करता है, तो उसका कोई वायलेशन नहीं हुआ है, क्योंकि दोनों एग्जाम्स का नेचर अलग था, दोनों एग्जाम्स के जो आपके एनवायरनमेंट थे वो दोनों के अलग अलग थे। फिर एक और example, in case of Anand Kumar Yadav supra accordingly भी, ये हम बाद में बात कर लेंगे सुप्रा क्या होता है, अभी जस्ट ऐसे समझिए आप। We set aside the impugnated order उनतीस तीन दो हज़ार उन्नीस pass in writ petition eleven eighty eight two thousand nineteen other connected matters filed by Shiksha Mitra and dismiss the said writ petition by allowing at the direct state of U P to declare the result of held on, आपका ये लिखा हुआ है held on छः एक दो in terms of the government order dated the earliest directed by the apex court in the Bhola Prasad Shukla. तो अब देखिए यहाँ पे लिखते हैं, for Union of India all application for intervention miscellaneous application are also dispose in same terms. इसका ये मतलब है कि तीन बातें उन्होंने कही हैं कि ये जो आपके केस हैं, फिर से मैं आपको बता दूं, ये जो आपके केस हैं ये यहाँ पे लिखे हुए हैं कि Municipal Corporation of India Surendra Singh versus others and Jharkhand Public Service Commission versus Manoj Kumar Gupta others. इसके बिहाफ पर उन्होंने कहा है कि गवर्नमेंट को राइट्स है कि वो कोई भी कट ऑफ डिसाइड कर सकती है और इसी वजह से उसे करने का अधिकार है। जो सात मई दो हज़ार उन्नीस को उसने नब्बे संतानवे कट ऑफ डाला वो सही है। दूसरी बात इसमें ये लिखा हुआ है कि जो शिक्षा मित्रों की दलील है कि दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस के पेपर जो है उसमें भेदभाव क्यों, पिछले वाले में चालीस पैंतालीस लगाया था अब साठ पैंसठ, तो उन्होंने कहा दोनों का जो एनवायरनमेंट है एग्ज़ाम कंडक्ट होने का और उसका जो नेचर है, एक लिखित परीक्षा थी एक ऑप्शनल है, तो इस वजह से ऐसा भी सही नहीं है। और तीसरे में उन्होंने लिखा कि कोई भी आर्टिकल चौदह का वायलेशन नहीं हुआ है, आनंद कुमार यादव जी का रेफरेंस देते हुए बताया है। अब मैं आपको बस इतनी बात कहना चाहूँगा एक मिनट के अंदर कि देखिए यहाँ पे जो बातें हुई हैं वो जो भी ये केसेस हैं म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली और ये आनंद आनंद कुमार यादव और आपका झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन, इनके बिहाफ पे डिसीजन दिया है। जो चीफ जस्टिस हैं, मैं आपको बता दूं, ये चीफ जस्टिस हैं करुणेश सिंह पवार और पंकज कुमार जायसवाल। तो देखिए, अभी भी शिक्षा मित्रों के पास सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए वैलिड रीजंस हैं। शिक्षा मित्र की जो टीम होगी वो इस पूरे ऑर्डर को एनालिसिस कर रही होगी। चूँकि तीन या चार लोगों के ऑर्डर के बेसिस पे ही यह डिसीजन दिया गया है, तो पूरा जो दूसरा पक्ष होगा वो भी इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए इसके ऊपर एनालिसिस कर रहा होगा कि किन पॉइंट्स के बेसिस पे हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो ये तो निश्चित है कि ये भर्ती सुप्रीम कोर्ट में, मतलब शिक्षा मित्र सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ याचिका दायर करेंगे। अब डिपेंड करता है कि सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से इसे लेती है या इस पर स्टे पास करती है या होने देती है। देखिए, अगर हम यूपी गवर्नमेंट की बात करें तो ये बिल्कुल क्लियर है कि यूपी गवर्नमेंट चाहती है कि ये भर्ती हो, उनके according to the norms and condition हो। और आप देखिएगा अगले एक हफ्ते या दो हफ्ते के अंदर सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। एक हफ्ते के अंदर रिजल्ट क्लियर हो जाएगा और साथ में ही ऑनलाइन जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वो भी कंप्लीट हो जाएगी।